नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि IFMS 3.0 में एम्प्लॉय को किस प्रकार से वेरीफाई करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एसएसओ सर्च करना है। जैसे हम सर्च करते हैं rajasthan सिंगल साइन ऑन की सबसे ऊपरी साइड पर हमें क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने ओपन होता है। अब यहाँ पर हमें एम्प्लॉय आईडी, यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर कैप्चा फिलअप कर लेने हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही लॉगिन करते हैं कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें IFMS 3.0 को सर्च करना है। चूँकि मैंने पहले से सर्च कर रखा था इसलिए यहाँ पर IFMS 3.0 शो हो रहा है। अब हमें इस पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे हम ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने ओपन होगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से दो ऑप्शन हमारे सामने ओपन होते हैं, वर्क स्पेस और एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस। अब हमें वर्क स्पेस पर क्लिक कर लेना है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर तीन प्रकार के ऑप्शन हमारे सामने ओपन होते हैं, डेस्क वन, डेस्क टू और DDO। डेस्क वन पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एचओ ओपन होगा और डेस्क टू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर DDO। हमें डेस्क वन पर क्लिक करके यहाँ पर एचओ से लॉगिन करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने ओपन होगा और चार ऑप्शन हमारे सामने खुलेंगे। यहाँ पर हमें सेकंड नंबर का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है डिसबर्समेंट इंजन, इसमें यहाँ पर हमें एम्प्लॉय मैनेजमेंट पर क्लिक कर लेना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से लिस्ट हमारे सामने ओपन होगी। यहाँ पर जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है एम्प्लॉय मैनेजमेंट, इस पर हमें क्लिक करना है और स्क्रॉल करके नीचे जाना है। अब यहाँ पर लास्ट में वेरिफिकेशन का ऑप्शन नजर आ रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर employee verification इसको क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं हमारे जितने भी एम्प्लॉय हैं वो यहाँ पर ओपन हो जाते हैं। चूँकि यहाँ पर आइटम पर पेज पाँच ही है इसलिए यहाँ पर पाँच कर्मचारी ही शो हो रहे हैं। इसको हमें बदल कर हमारे जितने कर्मचारी हैं उसके हिसाब से पंद्रह, बीस, पचास जो भी चाहे आप जितने कर्मचारी हैं उसके हिसाब से आप देख सकते हैं। मेरे यहाँ पर पंद्रह कर्मचारी हैं तो मैं यहाँ पर बीस को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मेरे सारे पंद्रह के पंद्रह कर्मचारी यहाँ पर आ गए हैं। अब यहाँ पर देखिए ज़्यादातर कर्मचारियों को मैं वेरीफाई कर चुका हूँ, मात्र एक कर्मचारी है जिसको वेरीफाई करना शेष है, तो इस पर हमें क्लिक कर लेना है और इसको भी वेरीफाई कर लेते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं देखिए यहाँ पर ज़्यादातर पर राइट कनेक्शन आ रहा है और ये एडिटेबल भी नहीं है। यहाँ पर अगला ऑप्शन है जो ब्लू टिक नज़र आ रहा है, यहाँ पर एफ लिखा हुआ है फीमेल, तो ये सही है तो इसको मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर अनमेरिड है, इसको मैं भी हटा देता हूँ क्योंकि ये भी सही है। इसके बाद में यहाँ पर सबऑर्डिनेट, यहाँ पर सबऑर्डिनेट सही है। The Rajasthan educational subordinate service ये भी सही है, तो यहाँ पर जो सही है उसको हम हटा देते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये भी एडिट नहीं हो रहा है तो इसलिए इसको भी हटा देते हैं। यहाँ पर करंट डिपार्टमेंट माध्यमिक शिक्षा विभाग एकदम सही है, इसको भी हम हटा देते हैं। इसके बाद designation at first appointment in service cadre, यहाँ पर आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने टीचर ग्रेड थर्ड कर दिया है। इसके बाद में यहाँ पर ये टिक भी सही है तो इसको भी हम हटा देते हैं।
इसके बाद में फ्रेंड्स हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ग्रुप का नाम है सी एफ वन और बजट हेड है बाईस जीरो दो जीरो एक एक सौ तेरह जीरो एक जीरो एक। अब हम इसको पे मैनेजर आईडी पर चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये ग्रुप है सी एफ वन और यहाँ पर बजट हेड है बाईस जीरो दो जीरो एक एक सौ तेरह जीरो एक जीरो एक। तो इस प्रकार आपको सभी कर्मचारियों के पे मैनेजर आईडी पर जाकर बजट हेड को चेक कर लेना है। सब कुछ चेक करने के बाद यहाँ पर हम नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस पर हमें क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा आएगा confirm are you sure you want to submit the request. तो यहाँ पर हमें सब यस के बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर लिखा आ रहा है successfully detailed have been verified and updated successfully. अब हमें ओके के बटन पर क्लिक कर लेना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं मेरे जितने भी कर्मचारी हैं यहाँ पर उन सभी के जो अकाउंट है वो वेरीफाइड हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स आपको भी IFMS 3.0 पर जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी को वेरीफाइड करना है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। मिलते हैं इसी प्रकार के एक और वीडियो में। धन्यवाद।